हेलो फ्रेंड्स कैसे आप टेक आसिफ में आपका फिर से स्वागत है आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि Android मोबाइल में अगर आप स्क्रीन की रिकॉर्डिंग करना चाहें तो उसे कैसे कर सकते हैं हम अपने Android मोबाइल में स्क्रीन की रिकॉर्डिंग करने के लिए क्या करना पड़ेगा इसके लिए हमें सबसे पहले चलना है गूगल प्ले पर गूगल प्ले पर हम टाइप करेंगे स्क्रीन स्क्रीन रिकॉर्डर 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 करने के बाद आप इसे इंस्टॉल कर लें क्योंकि यहां पर इसे क्लिक करके आप देख सकते हैं कि यहां पर आप वीडियो को ट्रिम कर सकते हैं स्क्रीन शॉट ले सकते हैं गेम लांचर कर सकते हैं सेटिंग से जाकर सेटिंग देख सकते हैं कि क्या क्या सेटिंग डिफॉल्ट है और क्या आप अपने रिक्वाइट्मेंट के हिसाब से उसे चेंज कर सकते हैं यहां पर आप resolution को चेंज कर सकते हैं, यहां पर file format को चेंज कर सकते हैं, यहां पर आप frame rate चेंज कर सकते हैं, recording option चेंज कर सकते हैं, sound quality देख सकते हैं, recording में short touch होगा या ना होगा यह आप चेंज कर सकते हैं, और बहुत कुछ है, आप इसे use करें, और इसे देखें कि आपको क्य क्या चाहिए या क्या नहीं चाहिए उसके बद आप इस स्क्रीन पर आ जाए और आने के बाद इस प्ले बंटन को ओके करने के बाद आप कर सकते हैं क्यूंकि अल्रेडी एक रिकॉर्डिंग चल रहा है इसलिए मैं रिकॉर्डिंग करके नहीं दिखा सकता और यह रिकॉर्डिंग प्रोसेस बहुत ही सिंपल है और आप मैं होप करता हूँ कि आप यह सॉफ्वेर यूस करेंगी यह आप को यूस करेंगी थैंक्स फॉर वाचिंग आवर वीडियो और प्लीस सब्सक्राइब आवर चैनल बाई बाई